नमस्कार मित्रों, om shakti tv चैनल में आपका स्वागत है। मां पराम्बा भगवती गंगा, कैसे हुआ उनका अवतरण, क्यों हुआ? मां भगवती का अवतरण सगर के साठ हजार पुत्रों के तारने के लिए हुआ था। कपिल मुनि के आश्रम में उनको श्राप मिला था, कपिल मुनि ने उनको श्राप दिया था। इसीलिए आज भी वो भगवती गंगा चाहे जितने कष्ट हों, दुख हों और चाहे श्रापित व्यक्ति हो, अगर उसमें स्नान करता है, जलपान करता है, दर्शन करता है, तो उसके वो सारे पाप दूर हो जाते हैं। गंगा तरंग रमणीय जटा कलापम गौरी निरंतर विभूषित वाम भागम नारायण प्रिय मनंग मदापहारम वाराणसी पुरपतिम भज विश्वनाथम। भगवान विश्वनाथ भगवती गंगा की सगर प्रार्थना करते हैं। उसके बाद भगवती भाग, अ, अ, राजा भगीरथ प्रार्थना करते हैं, तपस्या करते हैं। भगवती गंगा प्रसन्न होती कि मैं चलूंगी तो, लेकिन मेरे बेग को धारण कौन करेगा? राजा भगीरथ ने भगवान शिव की प्रार्थना की, शिव की साधना की। तब भगवान शिव ने कहा, भगवान विष्णु के कमंडल भगवान से निकल करके चरणों को सिंचित करती हुई वो भगवती गंगा जब इस धराधाम पर आने लगी तो परम प्रचंड वेग से आती हुई। उद्देश्य क्या था? राजा भगीरथ का उद्देश्य क्या था? अपने पुरखों को तारना। यज्ञ का घोड़ा बांध दिया गया कपिल मुनि के आश्रम में। कपिल मुनि के निद्रा में, कपिल मुनि साधना में थे। सगर राजा सगर के पुत्र ने जाकर के उनको झकझोरा और जब झकझोरा तो उठ करके उन्होंने जो देखा वो सब भस्म हो गए। संसार में व्यक्ति अपकर्म करता है, लोगों को दुख देता है, लोगों की साधना का मजाक उड़ाता है। इसका अर्थ क्या हुआ? भगवती गंगा, भगवान शिव खड़े हुए, भगवती गंगा उनकी जटाओं में उलझ कर रह गई, एक लट खोल दी और तब वो गंगा प्रवाहित होकर के कपिल मुनि के आश्रम से होती हुई, गंगोत्री से होती हुई गंगा सागर तक जाती है। भगवती तव तीरे नीरमात्रा सनोहम विगत विषय तृष्णा कृष्णमाराधयामि। सकल कलुष भंगे, सकल कलुष भंगे, स्वर्ग सोपान संगे, और तरल तर तरंगे मातु गंगे प्रसीद। भगवती आज भी सगर के पुत्रों को तारा है। उत्तरकाशी से होती हुई अलकनंदा से आओ वहाँ मिल, मिलन हुआ। इसके बाद ऋषिकेश, हरिद्वार, कानपुर, पटना होते हुए गंगा सागर में समाहित होती है। आज भी भगवती के किनारे जो है ना, सकल कलुष भंगे, समस्त ताप संताप पापों को तारने वाली गंगा गंगा यो ब्रूयात योजना नाम सतैरपि। सत योजन तक अगर कोई गंगा गंगा कहता है, उनके जल को, गंगा जल को डाल करके स्नान करता है, गंगा जल पान करता है, तो कहते योजना नाम सतैरपि, गंगा गंगा यो ब्रूयात योजना नाम सतैरपि, उसको मोक्ष मुक्ति प्राप्त होती है। इसीलिए तो आज भी कहा जाता है कि मृत्यु के समय अगर गंगा जल मुख में डाल दिया जाए तो व्यक्ति मोक्ष प्राप्त होता है। मां पराम्बा भगवती गंगा के आने का उद्देश्य केवल एकमात्र था कि लोग जो दुखित हैं, पीड़ित हैं, त्रसित हैं, आज देख रहे लहलहाती हुई खेती, तमाम से किसानों का, तमाम सब स्नान करते हैं, चाहे वो कोई भी हो, चाहे जीव जंतु हो, चाहे चाहे दैत्य हो, राक्षस हो, या चाहे वैष्णव जन हो, चाहे साधु हो, संन्यासी, सभी लोग उस गंगा में स्नान करते हैं। और उन कंदराहों से प्रवाहित होने वाले ऋषि मुनियों के चरणों को प्रक्षालित करती हुई जब गंगा जी प्रवाहित होती तो वहाँ की जड़ी बूटियों को लेकर के जो आती हैं, उसका जल पान करने से, स्नान करने से हमारे समस्त ताप संताप और रोग दूर होते हैं। हालांकि आज ऐसा नहीं है। सरकार को चाहिए कि जल्दी से जल्दी गंगा में जो नाले गिर रहे हैं उनको दूर करना चाहिए, उनको हटाना चाहिए, क्योंकि गंगा जल आज कहीं कीचड़ जैसा बनता जा रहा है। इसलिए मां भगवती गंगा के आने का उद्देश्य क्या है? केवल एक उद्देश्य है कि लोगों के मन को पवित्र करना। जलपान जो करते हैं, जो स्नान करते हैं, जो दर्शन करते हैं, गंगे तब दर्शनात् मुक्ति, केवल दर्शन करने से लिए मुक्ति होती है। इसलिए हरिद्वार, ऋषिकेश, वहां अभी जल बहुत साफ होता है, लोग वहां जाकर स्नान भी करते हैं, लोग वहां जाकर के भगवती के दर्शन करते हैं और भगवती के दर्शन करके निश्चित रूप से सुख शांति के साथ साथ में आनंदित होते हैं।
वो जो उद्देश्य उस समय पुरा काल का था, आज भी वही अनवरत गंगा प्रवाहित हैं, अनवरत गंगा आशीर्वाद दे रही हैं। हम सब का कर्तव्य है गंगा में गंदगी न फेंके, गंगा में वस्त्र न धोएं, गंगा में तमाम फूल ले जाकर छोड़ते हैं, इनको नहीं करना चाहिए। हम अगर स्वयं थोड़ा सा करना चाहें तो हम स्वयं भगवती गंगा के पूर्णदायी कार्य को हम करें और उसमें गंदगी न डालें तो भगवती का अनवरत प्रवाह आज भी जारी रहेगा। आज भी भगवती हमें आशीर्वाद देती हैं। सगर के पुत्रों को तारने वाली माँ पराम्बा भगवती आज पता नहीं लाखों करोड़ों लोगों को तार रही हैं, लाखों करोड़ों लोगों के मन को पवित्र कर रही हैं। धन्यवाद, नमस्कार।